हेलो फ्रेंड्स, स्वागत करती हूँ मैं अपने चैनल में जिसका नाम है glam girl komal. और बताइए दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। सो फ्रेंड, आज मैं फिर से आपके लिए एक सोप का रिव्यू लेके आ चुकी हूँ। सो फ्रेंड, ये जो सोप है ये margo soap है, ये देखिए। और ये देखिए सेलिब्रेटिंग 100 ईयर्स लिख के आ रहा है, यानी कि ये सोप काफ़ी पुराना सोप है जो हम लोग डव, पियर्स और ये लक्स, संतूर, गोदरेज ये सब यूज़ करते हैं ना, उन सब से भी ज़्यादा ये साबुन यूज़ किया जाता है। ये जो सोप है हमारी दादी नानी के टाइम से यूज़ करने वाला सोप है। इसके आज मैं आपको बेनिफिट बताऊंगी, वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक ताकि आपको पता चल सके कि ये सोप कैसा है, इसको यूज़ करना चाहिए कि नहीं करना है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, हेल्पफुल लगे तो फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर भी करिए। margo soap. सो फ्रेंड, ये एक margo soap है लेकिन इसके फ़ायदे अनेक हैं। और ये जो सोप है ईजिली आपको मेडिकल स्टोर में, जनरल स्टोर में आपको मिल जाता है। ये margo soap बिल्कुल भी विषैला नहीं है क्योंकि उसमें 1000 पत्तियों का यूज़ करके इस margo soap को बनाया जाता है। मार्गो तो आप लोगों को पता है ना, नीम का यूज़ दवाइयाँ बनाने में, हेयर फॉल के लिए, काफ़ी सारी चीज़ों के लिए इस margo soap का यूज़ किया जाता है। तो आप इस margo soap के बेनिफिट जानते हैं। तो चलिए फ्रेंड, अब आप margo soap के एक एक बेनिफिट को आपको बताते हैं, तो प्लीज़ मेरी वीडियो को ध्यान से सुनिएगा जिससे आपको पता चल सके कि इस margo soap के क्या क्या बेनिफिट है। तो चलिए सबसे पहले आपको बता दें, इसमें विटामिन ई लिखा हुआ है, ओरिजिनल नीम 100% नीम ओरिजिनल लिखा हुआ है, ठीक है। एक और 100 ईयर सेलिब्रेटिंग लिखा हुआ है, जो आप जैसा कि आप देख रहे हो। ये जो सोप है 100% देखिए यहाँ पे ग्रीन कलर है, वेज सोप है क्योंकि नीम की पत्तियों से बनकर बनाया गया है। इसका जो वेट है 125 ग्राम है। और ये जो सोप है मैंने मेडिकल स्टोर से 50 रुपीज़ का बाय किया हुआ था। margo skin clear skin लिखा हुआ है और 100% neem oil extracted from the original neem is used in this soap. के सारे की इंग्रेडिएंट्स यहाँ लिखे हुए हैं, तो आप इन्हें पढ़ सकते हो कि क्या क्या चीज़ों का यूज़ किया गया है। तो इसमें सोडियम लिखा हुआ है, सोप ऑफ नीम ऑयल लिखा हुआ है, तो इसमें विटामिन ई लिखा हुआ है, इसमें हार्ड पैराफिन लिखा हुआ है। तो इन सारी चीज़ों से ये सोप बनाया गया है। ये देखिए margo soap देखने में कुछ ये इस तरह का है। ये देखिए इसमें देखिए सोप के पीछे यहाँ पे नीम की पत्तियाँ बनी हुई हैं और ये देखिए यहाँ पे मार्गो 100% ओरिजिनल नीम लिखा हुआ है। और फ्रेंड, इसकी फ्रेगनेंस मुझे काफ़ी अच्छी लगती है। ये जो सोप है हमारे यहाँ पे मम्मी, दादी, नानी यूज़ किया करती थी, तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा सोप है। तो मैं इसको आपको काफ़ी ज़्यादा सजेस्ट करूँगी, रिकमेंड करूँगी कि आप इस सोप का यूज़ करें, जिससे आपको बहुत सारी समस्याओं का आपको समाधान मिलने वाला है। तो सब फ्रेंड, margo soap का यूज़ करेंगे तो ये हमारी स्किन में नई त्वचा का विकास करता है। margo soap है फ्रेंड, ये एंटी फंगल एंड जीवाणु रोधी होता है। तो अगर आप margo soap का यूज़ करेंगे तो हमारी स्किन से बैक्टीरिया को दूर करता है और हमारी स्किन को साफ करता है ना, शरीर की गंध को भी दूर करता है। margo soap दांत खाज खुजली में भी यूज़ किया जाता है। margo soap डैंड्रफ को भी कम करता है। Margo soap हेयर फॉल को भी कम करता है। साबुन ना त्वचा को चमकदार बनाता है। मार्गो साबुन का अगर आप यूज़ करेंगे तो ये हमारी स्किन को मॉइस्चराइज भी करता है ना, ये त्वचा को कोमल भी बनाता है, यह त्वचा के दानों को भी ठीक करता है। वो सोप घाव को में भी साफ करने के लिए यूज़ किया जाता है। मार्गो सोप का यूज़ करेंगे तो अगर आपके चेहरे पे झुर्रियाँ और झाइयाँ हो गई हैं तो ये उसको भी दूर करता है। फ्रेंड, मार्गो सोप एक प्राकृतिक शोधक है। इसको नीम की 1000 पत्तियों से मिलकर बनाया जाता है। इसमें किसी भी हार्मफुल केमिकल का यूज़ नहीं किया गया है, जैसे ये सोप काफ़ी अच्छा हमारी स्किन के लिए माना गया है। सो फ्रेंड, अगर आपके चेहरे पे पिंपल, ब्लैक हेड्स हो गए हैं और आपको चुभन वाली गर्मी हो रही है तो अगर आप इस सोप का यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। आपके घमौरियाँ हो गई हैं तो आप मार्गो सोप का यूज़ करेंगे तो ये घमौरियों को भी ठीक करता है। मार्गो सोप है ना, हमारी त्वचा के संक्रमण को भी रोकता है। So friend, Margo soap skin की एलर्जी को भी कम करता है। फ्रेंड, मार्गो सोप कील मुहासों को भी दूर करता है और कील मुहासों को होने से भी रोकता है। अगर आपके चेहरे पर ज़्यादा कील मुहासे हो रहे हैं तो अगर आप मार्गो सोप का यूज़ करेंगे तो ये इनको भी कम करता है। मार्गो सोप का यूज़ करते तो हमारी त्वचा को कोमल और मुलायम सॉफ्ट बना के रखता है और त्वचा की पीएच बैलेंस को भी स्तर रखता है। यानी कि जो मार्गो सोप बनाया गया है हमारी स्किन की पीएच लेवल को देखते हुए बनाया गया है। मार्गो सोप किसी भी स्किन एलर्जी, चकत्ते अगर आपके पड़ गए हैं तो अगर आप उसमें भी यूज़ करेंगे तो ये आपको राहत दिलाता है। और सबसे अच्छी बात ये कि नीम की पत्तियाँ इसमें यूज़ करी गई हैं तो ये सोप आपके लिए काफ़ी, स्किन के लिए काफ़ी अच्छा है। वो सोप है ना, वो किसी भी चकत्ते, पिंपल और ब्रेकआउट से राहत दिलाने में मदद करता है। और सबसे अच्छी बात ये सभी स्किन वालों के लिए मार्गो सोप काफ़ी अच्छा है। मार्गो सोप का यूज़ फोड़े फुंसी में भी किया जाता है। और फ्रेंड, सबसे अच्छी बात कि मार्गो सोप मेल, फीमेल और सभी उम्र के बच्चे से यूज़ कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के।